गर्व और पूर्वाग्रह का गीत, जिन्हें Jane Austen ने लिखा है, एक भारतीय चित्रण के साथ सामाजिक समर्पण की श्रेष्ठ कृतियों में से एक है। यह कहानी एक युवा और स्वाधीनता से भरी जागरूकता रखने वाली लड़की एलिजाबेथ बेनेट की है, जो अपने आत्मविश्वास और अपनी सीधापन के लिए प्रसिद्ध है। यह कहानी 19वीं सदी के England में समाज, विवाह और सामाजिक उन्नति की दृष्टि से एक परिवार की चित्रण करती है। बेनेट परिवार में पांच बहनें हैं और उनकी मां का सबसे बड़ा आदर्श है कि उन्हें सही शादी करना चाहिए। एक दिन एलिजाबेथ मिस्टर डार्सी के साथ मिलती है, जो पहले से ही उनकी परिवार के एक सदस्य के साथ दुर्भाग्यपूर्ण रूप से जुड़ा हुआ है। अपने पहले मुलाकात में मिस्टर डार्सी अपनी उच्च आदर्शों और स्वाभाविक गर्व के कारण एलिजाबेथ को आत्मनिर्भरता की दृष्टि से देखता है, जिससे एक विरोधाभास उत्पन्न होता है। यह रोमांटिक उत्पन्न होने वाले संघर्षों और उनके बाद में सुलझने वाले राजों का कहानी है, जिससे समाज के नियमों और मानव स्वभाव की गहराइयों को छूने का प्रयास होता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक उदाहरण है जो England के समृद्ध काल में लिखा गया है, लेकिन इसकी समस्याएं और उत्तराधिकारिता विचारों के साथ यह आज भी उचित हैं। एलिजाबेथ बेनेट की प्रेरक कहानी में वह एक स्वतंत्र, उदार और सुदृढ़ व्यक्तित्व है, जिसने जीवन को अपने तरीके से जीने का निर्णय किया है। उसकी बुद्धिमत्ता, विवेक और आत्मसमर्पण ने उसे आत्मसमर्पण के साथ अपने मूल्यों का समर्थन करने का साहस दिखाया है। मिस्टर डार्सी का चरित्र भी गहरा है और उसका अभिवादन एक उदाहरण है कि असली समृद्धि और बढ़ाई व्यक्तिगत परिवर्तन से होती है। उसका असली चेहरा, जो पहले एलिजाबेथ को छुपा हुआ रहता है, बदलता है और उसकी सच्ची प्रकृति से मिलता है। इस कहानी में Jane Austen ने नहीं केवल एक सुंदर रोमांटिक कहानी बनाई है, बल्कि समाज, व्यक्ति और संबंधों की गहराइयों में भी बुद्धिमत्ता से भरी शिक्षा दी है। यह कहानी साहित्य की अद्वितीय रत्न में से एक है, जो अब तक अनगिनत पीढ़ियों को प्रभावित कर रहा है। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी के बीच की तकरारों और संघर्षों के माध्यम से Jane Austen ने एक यात्रा प्रस्तुत की है, जिसमें समझदारी, समर्पण और आत्मा की स्वीकृति की महत्वपूर्णता पर बल दिया गया है। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी के बीच की आत्मकथा समर्पण के माध्यम से एक दूसरे की कमजोरियों और अधिकारिता को स्वीकार करने का सिख देती है। इस कहानी में Jane Austen ने सामाजिक संरचना, लैंग्वेज और व्यक्तिगत संबंधों को ब्रिलियंट रूप से वर्णित किया है। उन्होंने समझदारी और समर्पण के माध्यम से व्यक्तिगत और सामाजिक परिवर्तन की अद्वितीयता को समझाया है, जो हमें आत्मनिर्भरता और आत्मसमर्पण का मार्ग दिखाता है।
गर्व और पूर्वाग्रह का गीत ने समृद्ध, समझदारी और सच्चे प्यार के मूल्यों को साझा करने के माध्यम से समाज के लिए एक महत्वपूर्ण संदेश प्रस्तुत किया है। Jane Austen की शैली और उनकी विवेकपूर्ण दृष्टिकोण ने इस कहानी को एक श्रेष्ठतम क्लासिक बना दिया है, जो समृद्धि और समझदारी की अनगिनत शिक्षाएँ प्रदान करती है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक आधुनिक दृष्टिकोण से भी समर्पित है, जिसमें Jane Austen ने भूमिकाओं को एक दूसरे से मिलाकर समृद्ध, सामाजिक समझदारी और सार्वभौमिक समर्पण की महत्वपूर्णता को बताया है। इस कहानी में उन्होंने विभिन्न पात्रों के माध्यम से समाज में होने वाली विभिन्न समस्याओं को प्रस्तुत किया है और उनका समाधान कैसे संबंधों, समर्थन और समझदारी के माध्यम से संभावित है। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी की कहानी से हमें यह सीखने को मिलता है कि पहले दृष्टिकोण के आधार पर किए गए निर्णयों में भूलें नहीं होनी चाहिए। और अगर हम खुद को और दूसरों को स्वीकार करने के लिए खुले रहें तो जीवन कितना भी उत्तम बन सकता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक यादगार कहानी है जो समय के साथ अपनी महत्वपूर्णता बनाए रखती है। यह न केवल एक रोमांटिक उपन्यास है, बल्कि एक सामाजिक नाटक भी है जो विभिन्न पक्षों को जोड़ने और विभाजनों को पार करने का प्रयास करता है। Jane Austen की दुर्दैव, समझदार और हंसमुख लेखन शैली ने इस कहानी को आकर्षक बनाया है। Jane Austen की व्यक्तिगत दृष्टि और विचारशीलता ने सामाजिक विमर्श और रोमांटिक प्लॉट को एक साथ मिलाकर गहराई से बनाया है। उन्होंने यहाँ तक कि समाज की दृष्टि से भी इसे भरपूर बनाया है, जिससे यह एक विचारशील और सामाजिक दृष्टिकोण से सजीव हो जाता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक रूपरेखा है, जिसमें हंसमुखता, बुद्धिमत्ता और विचारशीलता के माध्यम से जीवन के विभिन्न पहलुओं का अन्वेषण किया जाता है। यह कहानी हमें सिखाती है कि समझदारी और समर्पण के साथ ही हम अपने आत्मविकास, व्यक्तिगत समृद्धि और समाज में सुधार कर सकते हैं। Jane Austen की यह उपन्यास किसी भी समय के लिए अपनी महत्वपूर्ण स्थान बनाए रखेगी, क्योंकि इसमें उन्होंने मानवता, समाज और व्यक्तिगत बदलाव की महत्वपूर्ण सीखें प्रस्तुत की हैं। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक सुंदर और गहरा कार्य है जो पढ़ने वालों को रोमांटिकता, समझदारी और समर्पण की अहमियत सिखाता है। इस कहानी में हर पात्र अपने विशिष्टता और विकसित होते हैं और उनके अंतर्निहित गुण और दोषों के माध्यम से Jane Austen ने व्यक्ति की जीवन शैली, सोच और आचरण को बहुतंत्री रूप से प्रदर्शित किया है। एलिजाबेथ का बुद्धिमत्ता और साहस, मिस्टर डार्सी की आत्मसमर्पणी परिवर्तन और अन्य पात्रों की विवादों भरी कहानियाँ इस उपन्यास को अद्वितीय बनाती हैं।
Jane Austen ने रचना में विवाद, हास्य और विचारशीलता के माध्यम से अपनी कला का प्रदर्शन किया है। यह कहानी न केवल उन्नति के समय की स्थिति का चित्रण करती है, बल्कि आधुनिक समाज में भी उत्कृष्ट रूप से से समाज के नियम, परंपराएं और व्यक्तिगत आदर्शों को चुनौती देती है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक अद्वितीय कहानी है जो सजीव और अचूक प्रेरणा से भरी है। इसका सारांश है कि वास्तविक समृद्धि और संबंध समझदारी, समर्पण और सच्चे प्यार के माध्यम से होती है। इस कहानी में Jane Austen ने विशेष रूप से भूमिका और लैंग्वेज का सही उपयोग करके समाज में स्थिति, लिंग और सामाजिक परंपराओं के खिलाफ खड़ा होने का साहस दिखाया है। इस कहानी के माध्यम से वह समझाती है कि व्यक्तिगत स्वतंत्रता, सामाजिक न्याय और सच्चे प्यार का महत्व रखती है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत न केवल विवाह और समाज के लिए बल्कि आत्मसमर्पण और आत्मसमर्थन के लिए भी एक सामाजिक संदेश प्रस्तुत करता है। एलिजाबेथ की सच्चाई, उनका आत्मविश्वास और अपनी मानवीयता को पहचानने की क्षमता के माध्यम से उन्होंने दिखाया है कि हमें अपने आत्मा के साथ सहानुभूति रखनी चाहिए। Jane Austen की इस अद्वितीय कृति में वह एक व्यक्ति की असली शक्ति और महत्वपूर्णता को अच्छे से समझाती है, जिससे यह कहानी समृद्धि, समझदारी और समर्पण के साथ ही सामाजिक और व्यक्तिगत उन्नति की ओर प्रेरित करती है। इस कहानी में Jane Austen ने आपसी संबंधों, परंपराओं और समाज की चुनौतियों को विशदता से चित्रित किया है। उन्होंने दिखाया है कि सच्चा प्यार और समर्पण ही वास्तविक सुख और समृद्धि का कारण हो सकते हैं, जबकि गर्व और पूर्वाग्रह केवल असहाय और दुर्भाग्यपूर्णता का कारण बन सकते हैं। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी के चरित्रों की प्रेरणादायक यात्रा ने साबित किया है कि विवेक, उदारता और आत्मसमर्पण के माध्यम से ही हम अपने आत्मा को पहचान सकते हैं और एक दूसरे के साथ सामंजस्य स्थापित कर सकते हैं। इस कहानी का समापन एक सकारात्मक संदेश के साथ है, जो हमें सिखाता है कि हमें अपने गर्व और पूर्वाग्रह को छोड़कर अपने स्वभाव को स्वीकार करना चाहिए और दूसरों के प्रति सहानुभूति और समर्पण से जुड़कर ही हम सबको सच्चा सुख प्राप्त हो सकता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक शानदार उपन्यास है जो न केवल इंग्लैंड के समय के साथ समझदारी और समर्पण की महत्वपूर्ण बातें साझा करता है, बल्कि इसके मूल्यों ने आज भी यात्रा करने वाले पाठकों को प्रभावित किया है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत, जो Jane Austen की कल्पना और कठिनाइयों के साथ भरी हुई है, हमें समझाता है कि प्रेम और समझदारी के माध्यम से ही हम अपने आत्मा की असली मुकाबला कर सकते हैं। एक दूसरे को सम्मान देने, उनकी बात सुनने और उनकी दृष्टिकोण से दुनिया को देखने में ही हमारा असली समृद्धि और सुख है। ये कहानी हमें याद दिलाती है कि आत्मसमर्पण और समझदारी से बढ़कर कोई भी धनी और मूल्यवान नहीं हो सकता है।
समृद्धि का असली स्रोत अच्छे और सामंजस्यपूर्ण रिश्तों में छिपा होता है, जिनमें हम एक दूसरे का समर्थन करते हैं और एक दूसरे के साथ खुशियों और कठिनाइयों का सामना करते हैं। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत हमें यह सिखाता है कि असली समृद्धि वहां होती है जहां हम साझा करते हैं, दूसरों का समर्थन करते हैं और समझदारी से संबंध बनाए रखते हैं। यह एक अद्वितीय कहानी है जो सामाजिक, आत्मिक और रोमांटिक परिवर्तन की महत्वपूर्णता पर हमें विचार करने के लिए प्रेरित करती है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत समाज की बुराइयों, असामाजिकता और दृष्टिकोण की मिथ्या सोच के खिलाफ एक आवाज उठाता है। Jane Austen ने इस उपन्यास के माध्यम से यह सिखाया है कि प्यार में और व्यक्तिगत विकास में जाने वाली यह गहराइयां सामाजिक मानकों और अनुसृतियों को परिभाषित करने में कैसे आधुनिक समाज को बदल सकती है। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी के बीच की यह अत्यंत प्रेरणादायक कहानी व्यक्ति के अच्छे और बुरे गुणों की महत्वपूर्णता को परिचित कराती है और यह सिद्ध करती है कि हमें अपने दृष्टिकोणों को सुधार कर और दूसरों को समझकर ही सामाजिक परिवर्तन करने का संभावना है। इस उपन्यास में Jane Austen ने विवेकपूर्णता, समर्पण और सहानुभूति की महत्वपूर्ण बातें बताई हैं, जो आज भी हमारे समाज में अच्छे संबंध बनाए रखने के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। यह उपन्यास हमें याद दिलाता है कि सच्चा समृद्धि वहां होती है जहां सभी व्यक्तियों को उच्चतम मौद्रिक में जाने और समझने का अधिकार होता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत की कहानी ने विभिन्न पात्रों के माध्यम से सामाजिक न्याय, समर्पण और समझदारी की महत्वपूर्णता को बताया है। यह उपन्यास हमें यह सिखाता है कि असली समृद्धि वहां होती है जहां हम दूसरों के साथ बड़े सृजनात्मक और सहयोगी रिश्तों को बनाए रखते हैं। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी की कहानी ने न केवल रोमांटिक पहलुओं को परिचय किया है, बल्कि यह एक बड़ी मात्रा में मानवता, समाज और व्यक्तिगत विकास की बातें प्रस्तुत करता है। Jane Austen की दुर्दैव सृजनात्मकता और भाषा के साथ इस कहानी ने यह सिद्ध किया है कि सामाजिक विभाजनों, स्त्री मुक्ति और सामाजिक अन्यायों के खिलाफ खड़ा होकर हम अच्छे और उत्कृष्ट रिश्तों की ओर बढ़ सकते हैं। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक साहित्यिक अद्वितीयता है जो हमें स्वीकृति, समर्पण और समझदारी के माध्यम से अधिक सुखद और सत्यिक जीवन की दिशा में प्रेरित करता है। यह एक सुंदर कहानी है जो हमें सच्चे प्रेम और मानवता के महत्वपूर्ण सिद्धांतों का संदेश देती है। इस कहानी में एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी के चरित्रों की विकास ने हमें दिखाया है कि कैसे व्यक्ति अपनी गलतियों से सीखकर सुधार सकता है और कैसे उसकी दृष्टिकोण में परिवर्तन हो सकता है। एलिजाबेथ की स्वतंत्रता भरी सोच और मिस्टर डार्सी का समर्थन एक दूसरे के दरमियान एक मित्रता और समझदारी का माहौल बनाते हैं।
इन चरित्रों के माध्यम से Jane Austen ने यह सिद्ध किया है कि अपने दोषों को स्वीकारना और सुधारना हमें अच्छे और बेहतर बना सकता है। यह कहानी न केवल एक पुराने समय की बात है, बल्कि आज के समय में भी उच्चतम विचारशीलता, समर्पण और समझदारी की महत्वपूर्णता को बताती है। इसके माध्यम से हमें यहाँ तक सीखने को मिलता है कि समृद्धि और सुख सिर्फ अच्छे और समर्पित रिश्तों के माध्यम से ही संभव हैं। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक अद्वितीय कहानी है जो साहित्य के माध्यम से समाज में सुधार और सहयोग की महत्वपूर्णता को साझा करती है। इसका समापन एक सकारात्मक संदेश के साथ है कि हमें अपने आत्मा को समझने और अपनी भूलों से सीख निकालने के माध्यम से ही सबसे अच्छे रूप में बदलने का संभावना है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक कहानी है जो सामाजिक बदलाव, स्वीकृति और अच्छे समाज की दिशा में हमें प्रेरित करती है। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी की श्रृंगारी कहानी ने हमें यह बताया है कि आत्मसमर्पण और समझदारी से ही सच्चा प्रेम और समृद्धि संभव है। इस कहानी में Jane Austen ने सार्थकता, नैतिकता और मानवता की महत्वपूर्ण बातें साझा की हैं। उन्होंने यह दिखाया है कि गर्व और पूर्वाग्रह एक समृद्धि और सुख से दूर करने का कारगर माध्यम नहीं है, बल्कि समझदारी, समर्पण और सच्चे दिल से दूसरों को समझने में ही सच्चा समृद्धि है। एक बेहतर समाज बनाने के लिए हमें एक दूसरे की अद्भुतता को समझने और स्वीकार करने की आवश्यकता है। यह कहानी हमें याद दिलाती है कि हमें अपने धार्मिक, सामाजिक और बौद्धिक मूल्यों का समर्थन करते हुए एक दूसरे के साथ मिलकर रहना चाहिए। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक समृद्धि और समझदारी की महत्वपूर्ण बातें सिखाने वाली एक अमूल्य उपन्यास है, जो आज भी हमें सच्चे प्रेम और समर्पण की महत्वपूर्णता का संदेश देता है। इस कहानी का समापन हमें यह बताता है कि आत्मसमर्पण और समझदारी के माध्यम से ही हम सच्चे और सुखद जीवन की दिशा में बदल सकते हैं। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी की कहानी ने हमें यह सिखाया है कि गर्व और पूर्वाग्रह से ही हमारा आत्मिक और सामाजिक विकास हो सकता है। इस कहानी के माध्यम से हमें यहाँ तक सीखने को मिलता है कि समर्पण, समझदारी और सच्चा प्यार ही हमें अच्छे रिश्तों और समृद्धि की दिशा में आगे बढ़ने का मार्ग प्रदान कर सकते हैं। Jane Austen का यह उपन्यास हमें यह सिखाता है कि हमें अपने अनुभवों से सीखना चाहिए, दूसरों की भिन्नता को स्वीकारना चाहिए और दोस्ती और समर्पण के माध्यम से ही हम एक बेहतर और उत्कृष्ट समाज का निर्माण कर सकते हैं। इस सुंदर उपन्यास में Jane Austen ने साहित्य के माध्यम से सामाजिक न्याय, समर्पण और सच्चे प्यार की महत्वपूर्णता को प्रमोट किया है और हमें यह सिखाया है कि इन मूल्यों का पालन करके ही हम समृद्धि और सुख की ऊंचाइयों को प्राप्त कर सकते हैं।
गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक उदाहरण है जो हमें यह सिखाता है कि सही दिशा में बदलाव के लिए हमें अपनी दृष्टिकोण को सुधारना और अपने दोषों से सीखना आवश्यक है। इसकी कहानी ने हमें यह दिखाया है कि गर्व और पूर्वाग्रह के पर्दे को हटाकर ही हम वास्तविक समृद्धि की ओर बढ़ सकते हैं। इस उपन्यास के माध्यम से हम यह समझते हैं कि समृद्धि का असली स्रोत व्यक्तिगत और सामाजिक समर्पण में ही छिपा है। एलिजाबेथ की स्वतंत्रता भरी विचारशीलता और मिस्टर डार्सी का समर्थन एक दूसरे के साथ अच्छे और सहयोगी रिश्तों को बढ़ाते हैं। इस उपन्यास का समापन हमें यही सिखाता है कि हमें अपने आत्मा की सुनीता को समझने और अपनी गलतियों से सीख निकालने का साहस करना चाहिए। गहराइयों से भरी इस कहानी ने हमें यह दिखाया है कि जीवन का सफर हमें हमेशा सीखने और सुधारने का अवसर प्रदान करता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत हमें यह समझाता है कि सच्चा समृद्धि वहां होती है जहां हम अपने आत्मा को समझते हैं, दूसरों की भिन्नता को स्वीकारते हैं और समृद्धि के मार्ग पर चलते हैं। इस उपन्यास का समापन करते समय हमें यह भी याद दिलाया जा सकता है कि गर्व और पूर्वाग्रह के बावजूद समर्पण और समझदारी का महत्वपूर्ण स्थान हमारे जीवन में होता है। एक दूसरे की भिन्नता को स्वीकार करना और उसे समर्थन देना हमें एक बेहतर और समृद्धिशील समाज की दिशा में बढ़ने में मदद कर सकता है। इस कहानी के प्रमुख संदेशों में से एक यह भी है कि सच्चा प्रेम और समर्पण विभिन्न परंपराओं, स्त्री पुरुष भेदभावों और सामाजिक स्थितियों को पार कर सकता है। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी की कहानी ने दिखाया है कि सच्चा प्रेम हमें अपनी भूलों को स्वीकारने और सुधारने की प्रेरणा देता है, जिससे हम अपने आत्मा की गहराइयों में पहुंच सकते हैं। इस उपन्यास ने व्यक्तिगत और सामाजिक स्तर पर हमें यह सिखाने में सहायक हो सकता है कि गर्व और पूर्वाग्रह को समझकर और उन्हें दूर करके ही हम अपने आत्मिक और सामाजिक समृद्धि की ऊंचाइयों को प्राप्त कर सकते हैं। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत ने हमें सिखाया है कि सच्चा समृद्धि वहां होती है जहां हम सामंजस्यपूर्ण और सहानुभूति भावना के साथ अपने संबंधों को निर्माण करते हैं और दूसरों की भिन्नता को समझते हैं। इससे हम एक सजीव, सुखद और समृद्धिशील समाज की दिशा में अग्रसर हो सकते हैं। समाप्ति के समय हम यह भी ध्यान देते हैं कि जब हम अपने स्वभाव, धरोहर और अनुभवों को सही दृष्टिकोण से समझते हैं तो हम अच्छे और सामंजस्यपूर्ण रिश्तों को बनाए रख सकते हैं। इस कहानी के माध्यम से हम यह सीखते हैं कि अपने परिवार, समाज और दुनिया में सही मायने में स्वीकृति और समर्पण के माध्यम से ही हम सच्ची समृद्धि की ओर बढ़ सकते हैं।
गर्व और पूर्वाग्रह का गीत हमें यह भी याद दिलाता है कि अपने स्वार्थ और स्वयं को महत्वाकांक्षी होने की बजाय हमें दूसरों की भावनाओं का सम्मान करना चाहिए। इससे हम एक समृद्धि और समर्पित समाज का हिस्सा बन सकते हैं, जिसमें हर व्यक्ति को अपने पूर्ण पोटेंशियल को बहुत रूप से विकसित करने का अवसर मिलता है। इस कहानी ने हमें यह सिखाया है कि असली समृद्धि वहाँ होती है जहाँ हम आत्मसमर्पण, समझदारी और प्यार के साथ अपने जीवन को जीते हैं और दूसरों को भी यही करने का आदान प्रदान करते हैं। एक ऐसे समाज में गर्व और पूर्वाग्रह की जड़ें नष्ट होती हैं और हम सभी सुखद और समृद्धि भरे जीवन का आनंद ले सकते हैं। समाप्ति के समय हम इस कहानी से यह भी निकाल सकते हैं कि हमारी आत्मा को समझने के लिए हमें खुद पर नजर डालनी चाहिए और अपने दोषों को स्वीकार करके सुधार का मार्ग चुनना चाहिए। गर्व और पूर्वाग्रह को छोड़कर हम अपने आत्मा को मुक्ति प्राप्त कर सकते हैं और एक उदार, सहानुभूति भावना वाले समाज का हिस्सा बन सकते हैं। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि सच्चे प्रेम और समर्पण के माध्यम से ही हम अपने आत्मा को खोज सकते हैं और दूसरों के साथ एक मधुर और सुखद जीवन की दिशा में बढ़ सकते हैं। इससे हम यह समझते हैं कि समृद्धि और खुशियों का असली स्रोत व्यक्तिगत और सामाजिक समर्पण में ही है, जो गहराइयों से निकलकर हमें एक सकारात्मक और सुखद जीवन की ओर मुड़ा सकता है। इस उपन्यास का समापन करते समय हम इस कहानी से एक सार्थक संदेश लेते हैं कि जीवन का सबसे महत्वपूर्ण हिस्सा हमारे रिश्तों, समर्पण में और दूसरों के साथ मिलकर बनता है। एक एक्सेलेंट जीवन के लिए हमें अपने आत्मा को समझना और समर्पित रूप से जीना चाहिए, ताकि हम सच्चे समृद्धि और खुशियों का आनंद ले सकें। समाप्ति के इस समय हम यह भी ध्यान देते हैं कि Jane Austen की गर्व और पूर्वाग्रह का गीत ने हमें यह दिखाया है कि साहित्य एक शक्तिशाली माध्यम हो सकता है जो हमें सच्चे और समर्पित जीवन की दिशा में मार्गदर्शन कर सकता है। इस कहानी ने हमें यह सिखाया है कि गर्व और पूर्वाग्रह की बजाय हमें आपसी समझदारी, सहानुभूति और समर्पण का मार्ग अपनाना चाहिए। इस उपन्यास से हम यह भी सीखते हैं कि सही मार्ग पर चलने के लिए हमें कभी-कभी अपनी पूर्वजों और समाज की रुचियों से हटकर उदारता और समर्पण की दिशा में आगे बढ़ना पड़ता है। एलिजाबेथ और मिस्टर डार्सी की कहानी ने हमें यह बताया है कि सच्चे प्यार और समर्पण के माध्यम से ही हम अपने आत्मा को समझ सकते हैं और एक उच्च स्तर के समृद्धि और सुख की प्राप्ति कर सकते हैं।
इस उपन्यास के माध्यम से हमें यह भी याद दिलाया जा सकता है कि शिक्षा और समझदारी के साथ अपने धार्मिक, सामाजिक और बौद्धिक मूल्यों का समर्थन करना हमारे जीवन में सामंजस्य पूर्णता और समृद्धि की ऊंचाइयों को प्राप्त करने में मदद कर सकता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत ने हमें यह सिखाया है कि अपनी भूलों से सीखना और सच्चे प्रेम और समर्पण के माध्यम से ही हम अच्छे और सत्यप्रिय रास्तों पर चल सकते हैं। हमें यहाँ तक सीखने को मिलता है कि जब हम आपसी समझदारी और समर्पण में रहते हैं तो हम सच्चे और सुखी जीवन की दिशा में बढ़ सकते हैं। समाप्ति के समय इस कहानी से हम यह सीखते हैं कि गर्व और पूर्वाग्रह से मुक्ति प्राप्त करके ही हम अच्छे और समृद्धिशील जीवन की ओर बढ़ सकते हैं। इसके लिए हमें अपने स्वभाव को समझने और उसे सुधारने की दिशा में कदम बढ़ाना होता है। Jane Austen की गर्व और पूर्वाग्रह का गीत ने हमें यह दिखाया है कि सच्चा समृद्धि और खुशियाँ वहाँ हैं, जहाँ हम अपने आत्मा की गहराइयों में जाकर अपने दोषों को स्वीकार करते हैं और उसे सुधारने के लिए प्रयासरत रहते हैं। इस कहानी का समापन हमें यह बताता है कि आत्मा समर्पण और समझदारी के साथ ही वास्तविक रूप से समृद्धि की ऊंचाइयों तक पहुँच सकती है। हमें यह सीखने को मिलता है कि गर्व और पूर्वाग्रह के बावजूद हम एक उच्च स्तर के समृद्धि और सुख को प्राप्त कर सकते हैं, जो सामाजिक, आत्मिक और भावनात्मक परिवर्तन के साथ आता है। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक यात्रा का सफर है जो हमें सिखाता है कि प्रेम और समर्पण के माध्यम से ही हम सच्चे और सत्यप्रिय जीवन की दिशा में बढ़ सकते हैं। यह एक अमूल्य उपन्यास है जो हमें यह सिखाता है कि अपने आत्मा की अद्वितीयता को समझकर ही हम सच्चे समृद्धि की ओर बढ़ सकते हैं। इस उपन्यास का समापन करते हुए हम यह समझते हैं कि गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक आदर्श उपन्यास है जो हमें यह सिखाता है कि जीवन में सच्ची समृद्धि और खुशियाँ वहाँ मिलती हैं, जहाँ हम अपने आत्मा को समझते हैं, अपने दोषों को स्वीकारते हैं और समर्पण से जीने का नारा लगाते हैं। Jane Austen की यह श्रेष्ठ रचना हमें बताती है कि अगर हम अपने आत्मा की गहराइयों में जाकर अपने अंतर्निहित स्वभाव को समझकर और दूसरों के प्रति समर्पण से जीते हैं तो हम एक उच्च स्तर के सुख और समृद्धि की प्राप्ति कर सकते हैं। इस कहानी के माध्यम से हमें यह भी सीखने को मिलता है कि अगर हम अपने विचारों और भावनाओं को सच्चाई के साथ साझा करते हैं तो हम दूसरों के साथ सच्ची और गहरी समझदारी बना सकते हैं, जिससे समृद्धिशील और सामंजस्यपूर्ण रिश्ते बन सकते हैं।
गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक ऐसी कहानी है जो हमें यह सिखाती है कि जीवन का असली अर्थ सच्चे प्यार, समर्पण और समझदारी में ही है। इसका समापन हमें यह बताता है कि अगर हम अपनी भूलों से सीखते हैं और समृद्धिशील जीवन की ओर बढ़ते हैं तो हम सच्चे सुख और समृद्धि का अनुभव कर सकते हैं। समाप्ति के समय हम यह भी याद रख सकते हैं कि गर्व और पूर्वाग्रह का गीत एक सामाजिक उपन्यास है, जो हमें यह सिखाता है कि जब हम अपनी अवगुणों और दोषों को स्वीकारते हैं और उन पर काम करते हैं तो हम स्वयं को सुधार सकते हैं। यह हमें यह भी दिखाता है कि सच्चा प्यार और समर्पण के माध्यम से ही हम अपने आत्मा को जान सकते हैं और उच्च स्तर की समृद्धि की प्राप्ति कर सकते हैं। Jane Austen की इस उपन्यास ने हमें यह भी याद दिलाया है कि सच्चे प्रेम और समर्पण में ही वास्तविक खुशियों का स्रोत होता है। यह एक आदर्श समाज की ओर हमें प्रवृत्त करने के लिए प्रेरित करता है, जहां सभी व्यक्तियों को उनकी स्वतंत्रता, योग्यता और अनुभव के आधार पर मौका मिलता है। इस उपन्यास के माध्यम से हमें यह भी सीखने को मिलता है कि समर्थन और समझदारी के माध्यम से ही हम दूसरों के साथ सही संबंध बना सकते हैं और समृद्धिशीलता की दिशा में बढ़ सकते हैं। यह एक उत्कृष्ट साहित्यिक कृति है जो हमें जीवन के मूल्यों की महत्वपूर्णता को समझाने के लिए प्रेरित करती है। समाप्ति के समय इस उपन्यास से हम यह भी निकाल सकते हैं कि जीवन में सफलता और समृद्धि का मार्ग अपने आत्मा की आवश्यकताओं और सत्य के मार्ग को पहचानने में ही है। यह कहानी हमें यह सिखाती है कि समझदारी, समर्पण और प्रेम के माध्यम से ही हम सुख, शांति और समृद्धि की सही दिशा में बढ़ सकते हैं। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत ने हमें यह सिखाया है कि व्यक्तिगत और सामाजिक स्तर पर अपनी भूलों को स्वीकारना और सुधारने का यही सही मार्ग है। जीवन का असली आनंद और सफलता तभी होती है जब हम सभी को समाहित करते हैं और एक दूसरे के साथ मिलकर बढ़ते हैं। इस उपन्यास का समापन करते समय हम इस सत्य को याद रख सकते हैं कि यदि हम गर्व और पूर्वाग्रह के पर्दे को हटाकर आत्मा की सच्चाई को देखने का साहस करते हैं तो हम सच्चे प्रेम, समर्पण और समृद्धि की ऊंचाइयों को हासिल कर सकते हैं। एक यहाँ तक कि यह हमें यह दिखाता है कि वास्तविक सुख और समृद्धि तभी हो सकती है जब हम अपने आत्मा की गहराइयों में जाकर उससे मिलते हैं और उसे सजीवता की ऊंचाइयों पर ले जाते हैं। समाप्ति के समय इस उपन्यास से हम यह भी निकाल सकते हैं कि जीवन में सफलता और समृद्धि का मार्ग अपने आत्मा की आवश्यकताओं और सत्य के मार्ग को पहचानने में ही है।
यह कहानी हमें यह सिखाती है कि समझदारी, समर्पण और प्रेम के माध्यम से ही हम सुख, शांति और समृद्धि की सही दिशा में बढ़ सकते हैं। गर्व और पूर्वाग्रह का गीत ने हमें यह सिखाया है कि व्यक्तिगत और सामाजिक स्तर पर अपनी भूलों को स्वीकारना और सुधारने का यही सही मार्ग है। जीवन का असली आनंद और सफलता तभी होती है जब हम सभी को समाहित करते हैं और एक दूसरे के साथ मिलकर बढ़ते हैं। इस उपन्यास का समापन करते समय हम इस सत्य को याद रख सकते हैं कि यदि हम गर्व और पूर्वाग्रह के पर्दे को हटाकर आत्मा की सच्चाई को देखने का साहस करते हैं, तो हम सच्चे प्रेम, समर्पण और समृद्धि की ऊंचाइयों को हासिल कर सकते हैं। एक यहाँ तक कि यह हमें यह दिखाता है कि वास्तविक सुख और समृद्धि तभी हो सकती है जब हम अपने आत्मा की गहराइयों में जाकर उससे मिलते हैं और उसे सजीवता की ऊंचाइयों पर ले जाते हैं।